हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका रिवाइव Coding में। यार यहाँ हम Active Links के बारे में देख रहे होंगे। Active Links होते क्या हैं, सबसे पहले तो हम इसको समझते हैं। Active Links आपने बहुत सारे साइट्स पे देखा होगा कि बहुत सारे जो navigation में लिंक्स होते हैं, ठीक है। जैसे ही मैं किसी लिंक पे क्लिक करता हूँ वो क्या होता है, उसका कलर चेंज हो जाता है, उसका टेक्स्ट चेंज हो जाता है, ठीक है, ताकि वो पता चलने लगता है कि यार ये वाला जो लिंक है अभी एक्टिव है। अगर मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो बाकी सबका कलर चेंज हो जाएगा, मतलब एक जैसे हो जाएंगे और ये वाला एक्टिव दिखेगा, ठीक है। उसी तरीके से अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये वाला सिर्फ एक्टिव दिखेगा, बाकी सारे अनएक्टिव टाइप का दिखेंगे, ठीक है। तो इसी बिहेवियर को अगर मेरे को React में इंप्लीमेंट करना है यार तो हम कैसे करेंगे, इसी चीज़ को हम यहाँ देखेंगे, ठीक है। तो मैं आपको लेके आता हूँ अपने कोड पर, ठीक है। और अभी के टाइम पर अगर आप यहाँ देखोगे तो हमने बेसिकली navigation links अप्लाई किए हुए हैं, ठीक है। मतलब अगर मैं होम पे क्लिक करता हूँ तो होम पे होम पे रीडायरेक्ट कर जाते हैं, और अगर यार मैं अबाउट पे क्लिक करता हूँ तो हम अबाउट पे रीडायरेक्ट कर जाते हैं, सिंपल। मगर अभी क्या है, यहाँ पता नहीं चल रहा कि भाई कौन सा लिंक एक्टिव है, राइट राइट, ठीक है। तो अब यार अगर मेरे को इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना है तो मैं कैसे करूँगा। अब मेरे को क्या करता है, React Router DOM एक NavLink कंपोनेंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। हमने अभी तक लिंक का यूज़ कर रहे थे, अब हम यूज़ करेंगे NavLink का, ठीक है। तो इंस्टेड ऑफ लिंक हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं NavLink का, और इन दोनों को रिप्लेस कर देंगे NavLink से। ये करते ही क्या हो जाएगा, अगर आप यहाँ इंस्पेक्ट में आके देखोगे, अगर मैं आपको ये सेक्शन इंस्पेक्ट करके दिखाऊं और मान लो कि मैं क्लिक करता हूँ इस होम वाले पे, अगर मेरे को क्लिक करना है, ठीक है। आप यहाँ देखो इस क्लास में अभी कोई भी क्लास ऐड नहीं है, ठीक है। बट यार जैसे ही मैं इस होम लिंक पे क्लिक करूँगा, यहाँ ज़रा ध्यान देना, ठीक है। अब मैं इस पर क्लिक किया तो क्या हो गया यार, यहाँ एक Active Class ऐड हो गया, ठीक है। अगर मैं अबाउट पेज पे क्लिक किया तो देखो यार ये अब जो मेरा होम पेज था वहाँ से एक्टिव लिंक गायब हो गया, तो कहाँ आ गया यार, ये आ गया है अब मेरे अबाउट वाले पेज पे, ठीक है। तो होता क्या है कि यार NavLink ये चीज़ अपने को प्रोवाइड करता है कि जैसे ही मैं किसी भी लिंक पे क्लिक करूँगा, ठीक है, तो उसमें वो क्या करता है, उसमें एक Active Class ऐड कर देता है और जो बाकी लिंक्स हैं, ठीक है, उन सबसे Active Class हटा देता है, ठीक है। अब इतनी बात तो समझ में आ गई, ठीक। बस इसी बिहेवियर को अपने को यूज़ करना है, ठीक है। अब क्योंकि हम जानते हैं कि जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो Active Class यहाँ ऐड हो जाएगी, अगर मैं इस पर क्लिक करूंगा तो Active Class यहाँ ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, Active Class पे एक स्टाइल लगा देंगे, ठीक है। तो स्टाइल लगाने के लिए हम क्या करेंगे यार, ऐप डॉट सी एस एस में आएंगे, ठीक है, और एक Active Class को हम टारगेट करेंगे और इसमें कोई स्टाइल लिख देंगे। अब मैंने यहाँ फॉन्ट साइज 600 दे दिया, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, अभी अगर मैं इस होम पे क्लिक करूँ तो आप देखना, होम पे मैंने क्लिक किया तो इसके हिसाब से होना ही चाहिए था कि यार जो Active Class था इस पे ये फॉन्ट साइज 600 अप्लाई हो जाना चाहिए था, ठीक है। बट यहाँ फॉन्ट साइज पे नहीं, हम फॉन्ट विथ यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अगर मैंने फॉन्ट विथ पे दे दिया 600 तो आप देखो यार यहाँ होम पेज मेरा बोल्ड हो गया, ठीक है। अगर मैं अब अबाउट पेज पे क्लिक करता हूँ तो मेरा अबाउट पेज बोल्ड हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो हम हैं भाई एक Active Link को दर्शा सकते हैं, दिखा सकते हैं, ठीक है, कि भाई कौन सा मेरा Active Link है। अब इसी की जगह पर अगर मेरा 10 भी लिंक होते तो दसों पे सेम तरीके से बस इतनी सी चीज़ चेंज करनी थी और सारी की सारी चीज़ एज it is काम कर रही, ठीक है। अब ध्यान देने वाली यार बात यह है कि NavLink का यूज़ हम navigation बार में करते हैं, ठीक है। या फिर मान लो कि मैं साइड बार बना रहा हूँ, ठीक है। साइड बार मतलब हमने यहाँ साइड में कोई डैशबोर्ड बनाया हुआ है और उसमें हमने बहुत सारे लिंक रखे हैं, ठीक है, और मेरे को उसको दिखाना है कि भाई ये वाला भी एक्टिव है, ये वाला एक्टिव है, ये वाला एक्टिव है, ठीक है। तो उस केस में हम कर सकते हैं, ठीक है।
मतलब अगर मान लो कि मैंने ब्लॉग कोई लिखा हुआ है, ठीक है, तो ब्लॉग के अंदर मेरा कंटेंट है, राइट, और कंटेंट में मैं बीच में कहीं मैंने लिंक दिया हुआ है, ठीक है, तो उस जगह पर यार मैं लिंक टैग का यूज़ करूँगा, उस जगह पर मैं NavLink का यूज़ नहीं करूँगा, ठीक है। तो मेरे को NavLink का यूज़ तभी करना है जब मेरी को उसकी ज़रूरत हो, ठीक है। चलो अभी अपने इतना तो समझ लिया, तो अभी हम यार इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि यार किस तरीके से हम एक पेज से दूसरे पेज के बीच में कंडीशनली नेविगेट कर सकते हैं, ठीक है। अभी तक हम क्या डायरेक्टली लिंक से नेविगेट कर रहे थे, बट आगे हम देखेंगे हम किस तरीके से कंडीशनली नेविगेट कर सकते हैं, ठीक है। चलो यार फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.